Thank you and thank you आप सभी का, क्योंकि आप सभी ने पिछले पार्ट में अपना फुल सपोर्ट दिया और मैं होप करता हूँ इस वीडियो में आप सभी सपोर्ट करेंगे। तो चलिए एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं और ये वीडियो होने वाली है पार्ट थ्री। अगर आपने पार्ट वन और पार्ट टू को नहीं देखा तो जरूर से जाके देख ले, वह आपको जरूर से पसंद आएगा। और हाँ, अगर आप इस वीडियो में दो हज़ार लाइक्स का एम पूरा कर देते हो तो मैं इसका नेक्स्ट पार्ट तुरंत ही अपलोड कर दूंगा। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि आप सभी ने देखा कि स्काईड्रीम ने आइस एम्परर को पकड़ लिया होता है, जिस पर आइस एम्परर बिंगड़ी अटैक करते हुए कहती है, स्काईड्रीम तुम्हें क्या सच में ऐसा लगता है कि तुम इस तरीके से मुझे रोक पाओगे और लगता है तुम सच में मरना चाहते हो? और तभी आइस एम्परर देखती है वो अपने आप को इससे आजाद नहीं करवा पा रही है और यह अपने आप से कहती है, स्काईड्रीम किसकी स्पिरिट पावर को यूज कर रहा है, तो क्या उसे इस बात का डर नहीं है कि वो लौटकर अपनी बॉडी में वापस नहीं जा सकेगा? यह सब देखकर आइस एम्परर काफी ज्यादा कंफ्यूज होती है और स्काई ड्रीम उसे अपने गोल्डन मिस्ट में कैद कर लेता है और कहता है, अब हमें यहाँ से चलना चाहिए। और आइस एम्परर जिस मिस्ट के अंदर थी वो एक लाइट में बदल जाती है और वहीं दूसरी तरफ हुआ युहाओ आइस एम्परर को यहाँ से अचानक से गायब होता देख काफी हैरान होता है। तभी स्काई ड्रीम आइस एम्परर से कहता है, यह मेरा सिर्फ एक मौका है और मुझे उम्मीद है कि तुम मुझे डिसअपॉइंट नहीं करोगी। और इतना कहते ही स्काई ड्रीम भी यहाँ से गायब हो जाता है, जिसके बाद वह फिर हुआ युहाओ के अंदर स्पिरिचुअल वर्ल्ड में आ जाता है। और ऐसा होता देख स्काई ड्रीम काफी ज्यादा खुश होता है और यह कहता है कि मुझे काफी ज्यादा खुशी हुई जो यह काम कर गया और हम लगभग आधे सफल हो चुके हैं। और तभी हुए हुआ युहाओ काफी ज्यादा इमोशनल होते हुए कहता है कि क्यों, और इस तरफ स्काई ड्रीम को बिल्कुल भी समझ में नहीं आया होता है कि यह इतना ज्यादा इमोशनल क्यों है। इधर हुआ हुयाओ काफी ज्यादा सीरियस होते हुए कहता है, क्या हम सच में यहाँ पर मेरी सेकंड स्पिरिट एबिलिटी को हासिल करने आए थे और तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला? पर इस बात की वजह से स्काई ड्रीम ज्यादा हैरान और परेशान होता है। और तभी हुआ युहाव रोते हुए स्काई ड्रीम से कहता है, जब मैं पहले ड्यूक मैनर के अंदर था तब मेरे मम्मी के अलावा मेरे पास कोई भी नहीं था। जिसके बाद हुआ युहाओ अपनी सारी कहानी बताने लगता कि कैसे कैसे परेशानियों से गुजरा है, लेकिन एक वो सिर्फ तुम ही दैट जिस पा मैंने ट्रस्ट किया, मैंने तो तुम्हें अपना टीचर तक बनना लिया, लेकिन तुमने मुझे धिना दिया। तुम यहाँ सिर्फ अपने मतलब से आए और मेरा इस्तेमाल किया। जिसके बाद हुआ युहाओ रोना स्टार्ट कर देता है, जिस पर स्काई ड्रीम भी इमोशनल हो जाता है और वो हुआ युवाओं को समझाते हुए कहता है, हुआ यूहाव मुझे माफ कर दो क्योंकि अगर तुम्हें सच पता होता तो तुम मेरे साथ यहाँ नहीं आते, इसीलिए मैंने ये सब किया, मुझे माफ कर दो और मुझे बिल्कुल भी नहीं लगा था ये चीज तुम्हें इतनी ज्यादा हर्ट करेगी और मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम इस वजह से मुझे धोखेबाज नहीं समझोगे। साथ में हुआ यूहाव मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि मैं आइस एम्परर के साथ हमेशा साथ में रहना चाहता हूँ और वहीं मैं इस दुनिया के अंदर काफी ज्यादा लंबे समय से हूँ और इस दुनिया के अंदर सिर्फ एक ही ऐसी चीज है जिसे मैं प्यार करता हूँ और वह आइस एम्परर है, लेकिन अब वह भी इस डुलू कॉन्टिनेंट में ज्यादा लंबे समय तक जिंदा नहीं रह सकती। स्काई ड्रीम की यह सब बात सुनकर हुआ यूहाव कहता है, लेकिन इतनी जल्दबाजी क्यों? अगर कुछ हो जाता तो? इस पर स्काई ड्रीम कहता है, ऐसा नहीं होता, यह मेरा होम टाउन है और मैं इसे अच्छी तरीके से समझता हूँ, लेकिन यहाँ तक कि अगर कुछ अनएक्सपेक्टेड होता भी तो मैं वादा करता हूँ कि मैं तुम्हें सुरक्षित रखूंगा और मैं तुम्हारे लिए अपनी पूरी पावर को इस्तेमाल करूंगा और यहाँ तक कि बिना आइस एम्परर के मैं तुम्हें इस जगह इसलिए लेकर आया क्योंकि मैं यहाँ पर अपनी एबिलिटी को पूरी क्षमता के साथ इस्तेमाल कर सकता हूँ। स्काई ड्रीम की इन बातों को सुनकर हुआ युहाओ भी समझ जठैन की स्काई ड्रीम आइस एम्परर को पसंद करता है और फिर बाद में वह इसके लिए स्काई ड्रीम से माफी मांगता है, जिसके बाद कहता है कि मैं समझ गया, जिस पर स्काई ड्रीम भी थोड़ा संतुष्ट होता है। स्काई ड्रीम हुआ युवाओं को यहाँ से चलने के लिए कहता है क्योंकि उससे डर था कि कोई और भी बीस्ट ना वहाँ आ जाए, जिसके बाद वह दोनों वहाँ से काफी दूर आ जाते हैं। चलते चलते हुआ युहाओ थक जाता है और कहता है कि मैं अब नहीं भाग सकता। तो स्काई ड्रीम खुश होते हुए कहता है, बढ़िया, असल में हम कुछ समय पहले ही सेफ जगह पर पहुंच गए हैं। इधर इस चीज को सुनते ही हुआ युहाओ कहता है, बढ़िया है और आखिरकार अब मैं थोड़ा सा तो रेस्ट कर सकता हूँ। यह कहते ही हुआ युवाओं वहीं पर सोने लगता है, लेकिन तभी स्काई ड्रीम चिल्लाते हुए कहता है, नहीं तुम अभी सो नहीं सकते हो क्योंकि यह समय असली टेस्ट का है। तो इस पर हुआ युहाव कहता है, क्या तुम मुझे अब भी टेस्ट करने वाले हो? लगता है कि तुम इस तरीके से मुझे मारने की कोशिश कर रहे हो। और फिर स्काई ड्रीम कहता है, क्या सच में तुम्हें रेस्ट की जरूरत है? क्या तुम भूल गए हो कि हम यहाँ पर किस लिए आए थे? इस बात को सुनकर हुआ यूहा उठते हुए कहता है, मेरी सेकंड सोल रिंग को लेने के लिए। तो स्काई ड्रीम कहता है, तो वो हमें अभी करना चाहिए क्योंकि हम और ज्यादा टाइम डिले नहीं कर सकते हैं और यही हमारे लिए सेफ रहेगा क्योंकि आइस एम्परर एक चार lakh years old spirit beast है, तो वो अपनी लिमिट्स तक पहुंच रही है, इसलिए तुम्हें उसकी स्पिरिट रिंग को एब्जॉर्ब करना होगा और वही यह तुम्हारे लिए काफी ज्यादा पेनफुल प्रोसेस होगा और तुम्हें इसे हर कीमत पर सहना होगा। और यह समझ लो कि अगर तुम फेल हो जाते हो तो हम तीनों ही खत्म हो जाएंगे। और फिर हुआ युवाओं कहता है, हाँ ठीक है, मैं समझ गया, और क्या आइस एम्परर मेरी स्पिरिट रिंग बनेगी? तो स्काई ड्रीम कहता है, इस चीज को तुम मुझ पर छोड़ दो और तुम्हें इस बारे में चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है।
और तुम बस अपनी आंखें खोल के देखो कि तुम्हारा बिग ब्रदर्स कैसे चीजों को संभालता है। जिसके बाद स्काई ड्रीम आइस एम्परर के पास जाकर उससे कहता है, आइस एम्परर लड़ो मत, जैसा कि तुम देख सकती हो तुम बच के नहीं जा सकती, इसलिए शांत हो जाओ जिससे कि हम बात कर सके। और फिर आइस एम्परर कहते हैं, क्या बात करनी है और तुम जैसा निकम्मा क्या चाहता है। इधर इस बात को सुनकर स्काई ड्रीम थोड़ा सा निराश होते हुए कहता है, जैसा कि मैंने एक्सपेक्ट किया था तुम्हारा रिस्पॉन्स वैसा ही निकला, मैं हमेशा उसके साथ रहना चाहता हूँ जिससे मैं प्यार करता हूँ। तो इस पर आइस एम्परर कहती है, क्या यही तरीका है तुम्हारा प्यार दिखाने का, और तुमने तो मुझे यहाँ पर ट्रैप कर रखा है और तुम्हें किस चीज का डर है और क्यों तुम यहाँ पर अपनी रियल बॉडी के साथ नहीं आए हो। और फिर स्काई ड्रीम कहता है, ऐसा नहीं है, मैं नहीं चाहता हूँ, लेकिन बात बस इतनी सी है कि मेरी बॉडी अब इस दुनिया के अंदर एग्जिस्ट नहीं करती है और मेरी सिर्फ स्पिरिट फॉर्म ही रह गई है, और अगर यह नहीं होता तो मैं तुम्हें रोक नहीं पाता। जैसे ही आइस एम्परर स्काई ड्रीम की बॉडी के बारे में सुनती है तो ये काफी ज्यादा चौंक जाती है और यही कहती है कि क्या ऐसा हो सकता है कि तुम्हारी बॉडी और सोल इस लड़के के अंदर है। इधर हुआ युहाओ इनकी बात को सुन रहा होता है तो आइस एम्परर कहती है, यह तो बिल्कुल नहीं हो सकता है, एक बार ही देख तो यह लड़का कितना ज्यादा कमजोर है और क्या यह तुम्हारा मास्टर बनने के भी काबिल है। तो इस पर स्काई ड्रीम कहता है, नहीं यह मेरा होस्ट है और दूसरे शब्दों में कहा जाए तो यह मेरा मास्टर है। और कहता है, मैं इस लड़के की स्पिरिट रिंग बना और वही इतिहास में मैं इसकी फर्स्ट स्पिरिट रिंग हूँ। इधर रिंग के बारे में सुनते ही आइस एम्परर चौंक जाती है और कहती है कि ऐसा नहीं हो सकता है, वैसे तो तुम निकम्मे हो लेकिन तब भी तुम काफी लंबे समय तक जिए हो। लेकिन इन सभी बातों को छोड़ स्काई ड्रीम आइस एम्परर के सामने एक प्रपोजल रख देता है। प्रपोजल यह है कि चलो हम दोनों मिलकर हुआ युहाओं को एक गॉड बनाते हैं। दोस्तों अब आगे क्या होगा इसे मैं अगले पार्ट में एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि वीडियो पहले ही बहुत लंबी हो चुकी है। अगर आप वीडियो आखिर तक देख रहे हो तो सब्सक्राइब तो करना बनता है, और मैंने इसका अगला पार्ट बना लिया है, अगर उसको आप देखना चाहते हो तो इस वीडियो में टू थाउजेंड लाइक करा दूं, मेन वीडियो अपलोड कर दूंगा। Okay bye bye.